शिवी टीवी शासनकाल सब के लिए सुख कर होगा मेरा अनुमान सही निकला उनका राज्यकाल सब के लिए हितकारी सिध हुआ लेकिन स्वास्थ्या ने उनका साथ नहीं दिया हिंदुस्तान भयानक अठिनाईयों से भरा देश है और यही उसके प्रधानमंत्री के पद को कठिन बना देता है जो आदमी कम से कम 14 घंटों तक डट कर काम नहीं कर सकता वह इस देश का नेत्रितवन नहीं समाल सकता यह बात शास्त्री जी को भी मालुम थी और बीमारी के बाद उन्होंने अपना पोर्टफोलियो कम कर दिया लेकिन वे देश के प्रधानमंत्री थे और देश में जो कुछ होता उसकी जवाब देही उनहीं के सिर पर थी मैंने उन्हें काम करते हुए देखा है विनम्रता और सादगी उनके सबसे बड़े गुंड थे लेकिन वे इतने भी सीधे नहीं थे कि लोग उन्हें चक्मा दे जाएं और नहीं इतने विनम्र कि कोई भी उन्हें जुका दे जब असम में असमी और बंगाली भाईयों में दंगा हुआ पंडित जी ने वहां लाल बहादुर जी को भेजा उन्होंने वहां कई दिनों तक जगडा सुलजाने का प्रयास किया और अंत में जगडे को निबटा कर ही दिल्ली लोटे संसद में एक अंग्रेजी समर्तक विधेयक पेश किया गया था वह घोर रूप से बदनाम विधेयक था और संसत के सदस्य काफी चिड़े हुए थे तब सभी सदस्य अपनी भडास शास्त्री जी पर निकालते थे पर वे हमेशा मुस्कुराते रहते थे लाल बहादुर जी को जो सेना मिली थी वह गलानी के भार से दबी हुई थी उसके अधिकांग्ष फूल नेफा के मैदान में कट गए थे किन्तु शास्त्री जी ने उस सेना को मांच कर फिर से ताजा और जवान कर दिया जब अमेरिकाने बाधा डाली कि अन हम तुम्हें महिने महिने देंगे तब उन्होंने देश को बड़ी ही संजीदगी से ये सला दी कि पेट पर रसी बांधो साग सबजी ज्यादा खाओ सब्ता में एक शाम उपवास रखो हमें जीना है तो इज़त से जीएंगे वरना भूकें मर जाएंगे नतीजा ये हुआ कि अमेरिका ने अन्न के कोटे को एक करोड़ टन से बढ़ा कर डेड़ करोड़ टन कर दिया युद के समय जब पाकिस्तान ने खरोंच मारी तब देश ने शास्त्री जी में एक युद का नेता प्रकट होता देखा और भारत की जनता निहाल हो गई जो लोग उन्हें सीधा और कमजोर समझते उनका भ्रम ज्यादा दिन नहीं ठिकता वे लगबग देहाती आदमी थे जिस अर्थ में रिशी देहाती होता है तीस वर्ष सत्ता रूड रहने के उपरांथ उन्होंने अपना घर कहीं खड़ा नहीं किया क्या रिशी इससे भी बड़ा मनुष्य होता है